Hello everyone, welcome back to my channel Aadya family channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे एंड मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो अभी हो रहा है मॉर्निंग का टाइम एंड अक्षत जाने वाला है स्कूल, तो उसके लिए मैं यहाँ पर टिफ़िन पैक कर रही हूँ। तो आज मैंने टिफ़िन में उसके लिए भिंडी की सब्ज़ी और पूरी बनाया है। तो जैसा कि गर्मियों का सीज़न शुरू हो गया है तो अब भिंडी की सब्ज़ी ही ज़्यादा हमारे घर में बनेगी। इनफैक्ट बोलूँ तो डेली ही बनेगी क्योंकि अक्षत को बहुत ही ज़्यादा भिंडी की सब्ज़ी पसंद है। तो चलो अक्षत का टिफ़िन तो पैक हो चुका है, मिलते हैं थोड़ी देर में।
सुबह का टाइम हो रहा है, सुबह के साढ़े सात बज रहे हैं, अर्ली मॉर्निंग ही है और मैं नहा धो चुकी हूँ। सो मैंने कहा चलो ब्लॉग शुरू करते हैं एंड आप लोगों से थोड़ी सी बातें करते हैं। तो अभी मॉर्निंग का टाइम है, अक्षत स्कूल जा चुका है, उसका मैंने टिफ़िन रेडी किया और काफ़ी दिनों बाद उसके लिए मैंने भिंडी की सब्ज़ी एंड पूरी बना करके टिफ़िन में पैक किया, तो वो बहुत ही ज़्यादा खुश था। एंड उसके बाद फिर मैं घर के जो डेली के काम है वो करने लगी और फिर नहाने चली गई। एंड अब जा रही हूँ मैं पूजा करने। पूजा करने के बाद फिर इनका ऑफिस जाने का टाइम हो जाएगा, तो इनके लिए नाश्ता वगैरह रेडी करूँगी। तो चलो सुबह के काम तो शुरू हो गए हैं और अब दिन काफ़ी बदले बदले से लग रहे हैं। और आजकल के थोड़े जो दिन होते हैं वो अच्छे नहीं लगते, रूखे रूखे से लगते हैं, क्योंकि हवा अजीब अजीब सी पूरे दिन चलती रहती है। एंड अप्रैल तक ऐसा ही चलेगा। एंड जब अप्रैल शुरू हो जाएगा, नवरात्रि शुरू हो जाएंगी अप्रैल वाली, तो उसके बाद से फिर मौसम नॉर्मल होगा, फिर ऐसा लगेगा गर्मियाँ शुरू हो गई हैं। और अभी तो ना सर्दी समझ में आ रही ना गर्मी समझ में आ रही है। और <clears throat> चलो फिर चलते हैं और पहले पूजा पाठ कर लेते हैं, फिर अपने किचन में जाती हूँ, अपने कामों में लगती हूँ।
देवी तुम भक्त शुल्भे सर्वकार्य विधायिनी कलौ हि कार्यसिद्धार्थमुपायं ब्रूयत्र दातो देव प्रवक्ष्यामि कलौ सर्वेषु साधनं मया तते विस्नेहानाप्यम्ब कृति प्रकाशते। ओम श्री दुर्गा शब्दलोकी शोध मंत्र नारायण ऋषि अनुष्टुपा छंदा श्री महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वती देवता श्री दुर्गा प्रदत्तम शतलोकी दुर्गा पाठे विनियोगः। ओम ज्ञानी नाम पतेतांश देवी भगवती हिंसा बालदा कृष्ण मोहाय महामाया प्रचन दुर्गे स्मृता हर्षि भीतिं शरीरजंतो स्वस्त्या स्मृता मति मति शुम्भादा दरिद्रजा खमहानि का तो।
अभी मैं बनाने जा रही हूँ ब्रेकफास्ट। तो ब्रेकफास्ट में आज मैं पोहे ही बनाने वाली हूँ। तो पोहे के लिए मैंने यहाँ पर लिया हुआ चूड़ा, और चूड़ा को अच्छे से पानी दो तीन पानी से वॉश कर लेना है और इसके बाद पाँच से दस मिनट के लिए रख देना है। तो ये अच्छे से फूल जाएंगे। पाँच से दस मिनट से भी कम अगर आपको जल्दी है तो दो तीन मिनट भी फूल जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद मैंने कढ़ाई जो है वो गैस के ऊपर रख दी है, ऑयल डाल दिया। जब तक ऑयल गर्म होगा साथ ही साथ मैं सब्जियां वगैरह भी कट कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने प्याज लिया हुआ है, मटर लिया हुआ है, चूड़ा लिया हुआ है, हरी मिर्च है, टमाटर है, मूंगफली है, यही सब चीज़ें डाल करके पोहा बना लूँगी। और पोहा तो सिंपल सी रेसिपी है, क्या शेयर करना है, तो सभी को आता है बनाना। तो मैंने बस मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है। हरी मिर्च मैंने लंबी लंबी ही कट करके डाला है ताकि बच्चे भी आराम से खा लें। हरी मिर्च हटा दी जाती है, जब बड़ी बड़ी रहती ना तो दिखती है, फिर बच्चों के मुंह में नहीं जाती है, इसलिए मैं छोटी छोटी कभी भी नहीं डालती हूँ। मैं हमेशा बड़ी पीस करके ही हरी मिर्च डालती हूँ किसी भी खाने में। और देख सकते हो प्याज को ज़्यादा पकाना नहीं होता, पोहे के लिए जो प्याज हम यूज़ करते हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं पका हमारे बन कर के रेडी हो चुके हैं और देख सकते हो कितने बढ़िया से खिले खिले से पोहे बने हुए हैं। और मटर वाले पोहे बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी लगते हैं मतलब मटर डाल के बनाओ तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। वैसे मूंगफली वाले भी अच्छे बनते हैं, लेकिन मुझे मटर वाला ज़्यादा पसंद आता है। तो पोहे भी बन चुके हैं और हमारी कॉफ़ी भी बन चुकी है तो चलो इनको भी नाश्ता दे देते हैं एंड मैं भी कर लेती हूँ, फिर थोड़ी देर के बाद मिलती हूँ। और यहाँ पर मैंने बनाया हुआ है आज साग वाली सब्ज़ी, आलू बैगन, सोया मेथी की। तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से साग वाली सब्ज़ी बनी है, दूध बॉयल हो चुका है और यहाँ पर मैं इनके लिए टिफ़िन पैक कर रही हूँ। तो रोटी में मैंने घी लगा दिया है और इनका टिफ़िन दे दे रही हूँ, सब्ज़ी एंड रोटी इनको टिफ़िन में दूँगी। पराठे वगैरह मैं नहीं बनाती हूँ क्योंकि ये पराठे वगैरह ज़्यादा खाना पसंद नहीं करते हैं तो इनका टिफ़िन भी पैक हो चुका है। ये ऑफ़िस के लिए बिल्कुल रेडी है और मैंने इनके लिए कुछ परचेज़ किया है, कुछ gift लिया है, वो मैं अभी इनको दूँगी और आप लोगों को भी पता चलेगा कि मैंने इनके लिए क्या लिया। तो ये बिल्कुल रेडी है जाने के लिए और कल ही शाम को मैंने जो इनके लिए मंगाया हुआ था, ऑर्डर किया हुआ था, वो मुझे रिसीव हुआ है। तो मैंने कल शाम को इनको नहीं दिया और मैंने सोचा चलो इनको मॉर्निंग में ऑफ़िस जाते टाइम दूँगी क्योंकि ऑफ़िस जाते टाइम ही इनको सबसे ज़्यादा इस चीज़ की ज़रूरत होती है। तो जो gift मैंने मंगाया हुआ है बहुत ही ज़्यादा इनकी पसंद को ध्यान में रख के मंगाया हुआ है और सबसे ज़्यादा मुझे खुशी ये है कि ये gift इनको ज़रूर पसंद आएगा और चलो फिर इनको दे देते हैं एंड देखते हैं इनके चेहरे की खुशी, पता नहीं कैसा रिएक्ट करेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा खुश हुए हैं एंड इनसे भी ज़्यादा खुशी ना मेरे चेहरे पर है। तो ऐसा ही होता है जब हस्बैंड के लिए कुछ बहुत ही प्यार से अपने उस पर कुछ मंगाओ ना तो बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है। तो मुझे भी बहुत ही ज़्यादा खुशी है। तो चलो फिर मिलते हैं थोड़ी देर के बाद आप लोगों से। चलो अभी ये जा रहे हैं ऑफ़िस और gift इनको मिल गया है और इनके मन का मिला है तो बहुत ज़्यादा खुश हैं और आद्या भी बहुत खुश है और अभी ये ना हमारी फ़ोटो क्लिक कर रही थी, इतनी छोटी सी है, लेकिन कैमरा ले लेगी, मैं फ़ोटो खींचूं, <laughs> मैं फ़ोटो खींचूं, ऐसे ही बोलती है। और सच में बहुत प्यारा लगता है और जैसी भी पाती है टेढ़ी मेढ़ी इधर की उधर की, वैसी ही फ़ोटो क्लिक करती है। तो देखो पापा जा रहे हैं, बाय बोलो।
बाय।
तो मिल गई तुम्हारी लीड? इनकी लीड मिल गई। कल से ये बोल रहे थे तुमने मेरी ले रखी है और मैंने इनकी नहीं ली हुई थी, इनकी इधर उधर ये रख देते हैं और फिर उसके बाद ढूंढते रहते हैं अपना सामान। <laughs> तो फाइनली इनका सामान मिल गया है।
बस तुमने मेरी ले रखी है तुमने मेरी तुमने मेरी ले रखी है।
हाँ? हाँ? मैंने कुछ नहीं ले रखा है। <laughs> उल्टे बोल रहे ले रखी है। <laughs> और चलो फिर इनको बाय बोल देते हैं एंड हाँ इन्होंने आप लोगों के सामने बोला कि मैंने इनकी लीड ले रखी है तो बस अब इन्होंने मेरे ऊपर चोरी का भी इल्ज़ाम लगा दिया है और इनके ऑफ़िस जाने के बाद मैं अपने किचन में वापस से आ गई हूँ तो कुछ नाश्ते वगैरह के बर्तन थे तो मैं उनको क्लीन कर ली, कर ले रही हूँ और साथ ही साथ गैस का जो है अच्छे से साफ़ कर ले रही हूँ, किचन काउंटर को भी अच्छे से क्लीन कर ले रही हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा गंदा हो गया था। सुबह हड़बड़ी में काम करते करते ना कुछ समझ में नहीं आता क्या कहाँ गिर रहा है, बस जल्दी जल्दी किचन के काम निपटाने होते हैं। तो बस मैं साफ़ सफ़ाई करके फिर लंच बनाऊँगी क्योंकि मुझे गंदा गंदा किचन बिल्कुल भी नहीं पसंद आता है। तो अब अभी मैं बनाने वाली हूँ कद्दू डाल करके चने की दाल और इसमें वड़ी भी डाली जाएगी तो इसको बोल, इसको हमारे यहाँ लगदावा वाली दाल बोला जाता है और बहुत ही ज़्यादा सबको पसंद आती है। तो मेरे मायके में तो लौकी डाल करके ज़्यादा बनती है, बट यहाँ पर कद्दू डाल करके ही चने की मसाले वाली दाल बनती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो बस मैं बना रही हूँ, मम्मी को भी बहुत पसंद है। तो चलो फिर बना लेते हैं एंड मिलते हैं थोड़ी देर। कपड़े साफ़ नहीं किए हुए थे क्योंकि बहुत ही ज़्यादा हड़बड़ी रहती है। तो अभी बच्चों को नहलाने के बाद मैं सारे कपड़े इकट्ठे ही बाहर बैठ कर के धुल ले रही हूँ और मम्मी यहीं पर बैठी हुई हैं तो मम्मी कुछ सब सब्ज़ियाँ हरी उन्होंने ख़रीदी हैं तो उसी को साफ़ कर रही हैं। साग वगैरह हमारे घर में ज़्यादा बनता है और साग को साफ़ करने में थोड़ा सा टाइम भी ज़्यादा लगता है तो मम्मी बस वही करने में लगी हुई हैं। मेथी है, बथुआ है और पालक है, इन सभी चीज़ों को साफ़ कर रही हैं क्योंकि अभी धूप अच्छी खासी हो रही है, मैं ऊपर कपड़े डालने आई हुई हूँ और हमारे कॉलोनी में सबके यहाँ आजकल पापड़ बन रहा है क्योंकि सभी होली की तैयारियाँ करने में लगे हुए हैं। हम भी जल्दी ही पापड़ वगैरह बना करके रख लेंगे क्योंकि फेस्टिवल बिल्कुल सामने ही आ गया है तो तैयारी तो करना ही पड़ेगा। और इसके बाद यहाँ पर अभी मैं वापस से आ गई हूँ किचन में तो दाल हमारी बन चुकी है, चावल भी बन चुका है, मैं रोटियाँ बना लेती हूँ तो लंच भी हमारा रेडी हो जाएगा, दाल, चावल, रोटी, सब्ज़ी। और कल मैंने कढ़ी बनाई हुई थी तो कढ़ी भी अभी रखी हुई है फ्रिज में तो उसको भी गर्म कर लेंगे। और मम्मी है, मैं हूँ, पापा हैं, सब लोग हम लोग साथ में बैठ कर के फिर लंच करेंगे।
तो मैंने थाली लगा ली है, दाल चावल कढ़ी और साग इतना ही आज खाने में बना हुआ है। तो चलो लंच कर लेते हैं, फिर मिलते हैं थोड़ी देर के बाद आप लोगों से और आराम से बैठ करके फिर आप लोगों से बातें करती हूँ। आजकल की सीज़न में ना सब्जियों का बड़ा इशू हो गया है, समझ ही नहीं आता क्या सब्ज़ी बनाओ। तो आज तो हमने साग बनाया हुआ है और डेली यही सोचना होता है कि आज क्या बनेगा, आज क्या बनेगा, ऐसे ही चलता रहता
है और अब बस दोपहर का टाइम हो रहा है तो अक्षत का वेट कर रहे हैं कि अक्षत स्कूल से आ जाए और स्कूल से आने के बाद उसको भी लंच वगैरह कराऊँगी एंड थोड़ी देर रेस्ट करेंगे दोपहर के टाइम पे और उसके बाद उसका शाम को फिर होमवर्क वगैरह जो भी है और वैसे भी उसका एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है तो एक्स्ट्रा थोड़ा सा टाइम देना पड़ता है, उसको पढ़ाना पड़ता है और देखते हैं अभी और क्या करना है। एंड आज मुझे बहुत खुशी हुई, मतलब इनको तो खुशी हुई ही अपना gift देख करके एंड मुझे भी बहुत ज़्यादा हुई, मुझे भी बहुत ज़्यादा हुई। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी क्योंकि बहुत अच्छा लगा जब मैंने अपने ही पैसों से इनके लिए कुछ ख़रीदा, क्योंकि जब से मेरी youtube की payment आई थी मैंने सबके लिए कुछ ना कुछ ख़रीदा था घर में, बट इनके लिए कभी कुछ नहीं लिया था। तो इनके लिए मैंने फ़र्स्ट टाइम ही कुछ परचेज़ किया है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी हुई एंड इनको भी बहुत खुशी हुई है। तो और चलो फिर ये सारी चीज़ें भी आप लोगों के प्यार एंड सपोर्ट से ही पॉसिबल हो पाया है। मैं यहीं पर एंड करती हूँ क्योंकि काफ़ी लंबा ऑलरेडी ब्लॉग हो चुका है। तो पसंद आया हो तो एक लाइक करिएगा, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करिएगा एंड न्यू हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन प्रेस करेंगे तो आपको सारी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। एंड मैं मिलूंगी अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।